हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Saurabh computer पे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी की तरफ से एमटीएस की जो वैकेंसी आने वाली है उसके बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही जल्द आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ के साथ हवलदार की वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। तो आज के वीडियो में हम आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड ए टू जेड सारी डिटेल्स बताने वाले हैं। हर एक चीज़ आपको बताएंगे आज के वीडियो में। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे वैकेंसी कुल कितने पदों के लिए आने वाली है। तो लगभग दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार पदों के लिए वैकेंसी आने वाली है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपने अभी देखा है कि एसएससी सीएचएसएल की जो वैकेंसी आई है और एसएससी जीडी की जो वैकेंसी आई है बहुत ही ज़्यादा पदों के लिए आई है। तो बात करेंगे इसके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें तो इसकी जो स्टार्टिंग डेट है फॉर्म अप्लाई करने की 25 तारीख से जनवरी में चालू हो जाएंगे। लास्ट डेट रहने वाली है 24 फरवरी और एग्ज़ाम इसकी होगी अप्रैल और मई में। ये सारी चीज़ें आपको डेट्स को लेके एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे कैलेंडर में आप जाके देख सकते हैं, सब दिया हुआ है डेट्स के बारे में। बात करेंगे फीस में, फीस कितनी लग रही है तो जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वालों की फीस लग रही है हंड्रेड रुपीज़। एससी एसटी और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए कोई भी फीस नहीं लग रही है, बिल्कुल फ्री फॉर्म है उनके लिए। एज लिमिट की बात करें फ्रेंड्स तो आपकी जो मिनिमम एज है कम से कम 18 साल होनी चाहिए। मैक्सिमम एज की बात करें तो 25 साल और किसी किसी पोस्ट में 27 साल आपकी मैक्सिमम एज मांगी गई है। इसमें आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है, ओबीसी वालों को तीन साल का, एससी एसटी वालों को पाँच साल का। बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में, आपकी पढ़ाई क्या मांगी गई है तो आप अगर टेंथ पास हैं तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ पास कैंडिडेट के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, फॉर्म अप्लाई करना ही चाहिए। तो जो भी कैंडिडेट टेंथ पास है तो फॉर्म जरूर अप्लाई करना। बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। अब सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सबसे पहले आपका रिटर्न होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है इसमें आपका, डिस्क्रिप्टिव होता है आपका इसमें, फिर आपका अगर आप हवलदार के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका पीईटी और पीएसटी दोनों होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, फिर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। रिटन एग्जाम के सिलेबस की बात करें, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है उसका सिलेबस की बात करें तो हंड्रेड क्वेश्चन रहते हैं, एक एक मार्क्स का एक क्वेश्चन रहता है, हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के, टाइम रहता है नब्बे मिनट का, नेगेटिव मार्किंग जीरो पॉइंट टू फाइव की इसमें होती है। जनरल इंग्लिश से पच्चीस मार्क्स, रीजनिंग से पच्चीस मार्क्स, मैथ्स से पच्चीस मार्क्स, जनरल अवेयरनेस से पच्चीस मार्क्स के क्वेश्चन आपको आते हैं। हो सकता है कि इस बार आपका सिलेबस चेंज हो जाए, क्योंकि एसएससी इस बार सिलेबस चेंज कर रहा है, सीएचएसएल के भी चेंज हुए हैं और जीडी के भी। बात करेंगे आप डिसरिस्पेक्टिव की, तो डिस्क्रिप्टिव बात करें तो शॉर्ट एसे और लेटर आपको पूछा जाता है, जिसमें पचास नंबर का क्वेश्चन रहता है, पचास मार्क्स का, तीस मिनट टाइम रहता है, मात्र क्वालिफाइंग आपका होता है। क्वालिफाई करने के लिए इससे आपकी मेरिट लिस्ट नहीं बनती, आपकी मेरिट लिस्ट इससे बनेगी। बात करेंगे फिजिकल के बारे में, जो भी हवलदार के लिए अप्लाई कर रहा है उनका फिजिकल होगा। तो फिजिकल के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो आपका पहले वॉकिंग होता है, आपको इसमें चलना पड़ता है, पैदल चलना पड़ता है। मेल को सोलह सौ मीटर पंद्रह मिनट में चलना पड़ेगा, फीमेल कैंडिडेट को एक किलोमीटर बीस मिनट में चलना पड़ेगा।
साइकिलिंग होती है, आपको साइकिल चलाना पड़ता है। साइकिल तो सभी को आती ही है, जिसको नहीं आती वो सीख लेना। मेल को इसमें आठ किलोमीटर चलाना पड़ता है तीस मिनट में, फीमेल कैंडिडेट को तीन किलोमीटर पच्चीस मिनट में साइकिल चलाना पड़ता है। हाइट की बात करें तो मेल के लिए हाइट रहेगी 157.5 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए हाइट रहने वाली है 152 सेंटीमीटर। चेस्ट की बात करें तो मेल के लिए बिना फुलाए चेस्ट रहेगा 76 सेंटीमीटर और फुलाने के बाद 86 सेंटीमीटर। वेट इसमें फीमेल के लिए वेट मांगा गया है, इसमें वजन आपका 48 किलो रहना चाहिए फीमेल को जो भी फॉर्म अप्लाई कर रहा है उनका। बात करेंगे सैलरी की, इसमें आपकी सैलरी भी अच्छी खासी रहती है। स्टार्टिंग सैलरी आपकी लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहने वाली है। अब।